दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आप PhonePe एप्लीकेशन को यूज करना चाहते हैं और आपके पास है SBI Bank, यानी कि आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपका अकाउंट ओपन है, तो आप अपने PhonePe एप्लीकेशन में SBI Bank को अपने aadhar card से कैसे लिंक करेंगे। यानी कि आपका SBI Bank में आपका अकाउंट ओपन है, आपको अभी तक एटीएम कार्ड नहीं मिला है SBI Bank का, यानी कि डेबिट कार्ड, और सिर्फ आपके पास है aadhar card, तो आखिरकार सिर्फ aadhar card से अपना PhonePe एप्लीकेशन कैसे चालू करेंगे और aadhar card से SBI Bank कैसे लिंक करेंगे, कैसे अपना UPI pin set करेंगे, क्या-क्या इसके अंदर टर्म एंड कंडीशन है, कैसे आपका UPI pin बनेगा। तो वीडियो थोड़ा ध्यान से देखिएगा, अगर आप ध्यान से नहीं देखेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा और आप बना भी नहीं पाएंगे अपना UPI pin और अपना PhonePe भी चालू नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में PhonePe एप्लीकेशन को लेटेस्ट वर्जन में डाउनलोड करना होगा। अगर आपके मोबाइल में पहले से डाउनलोड है तो उसे आपको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो आप वीडियो देख रहे हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन यानी कि टाइटल पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा PhonePe App का लिंक और आपको फिर इस लिंक पर क्लिक करना है। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको लेटेस्ट वर्जन में PhonePe एप्लीकेशन को अपडेट करके डाउनलोड कर लेना है। यहाँ से अगर आप डाउनलोड करेंगे और एक नया अकाउंट बनाएंगे तो आपको यहाँ पर अप टू पचास रुपये का कैशबैक मिलेगा। जब यहाँ से आप कहीं पर भी एक रुपये ट्रांसफ़र करेंगे या आप मोबाइल का रिचार्ज करेंगे तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा और फिर आपको यहाँ से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। अब यहाँ पर आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स देने होंगे अपने PhonePe को चालू करने के लिए और आपके पास क्या-क्या होना ज़रूरी है। मान लीजिए अगर आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है तो फिर आपके पास क्या होना चाहिए। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो कोई भी आपको परेशानी नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले आप इसे ओपन करिएगा, यहाँ पर अपना वो मोबाइल नंबर डालिएगा जो आपके बैंक में लिंक हो। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर अपना ये वाला नंबर डाल देते हैं और ये हमारे बैंक में लिंक है। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, जैसे आप नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करने के बाद आपका जो PhonePe आईडी होगा वो यहाँ पर बन जाएगा। तो इस तरीके से PhonePe App तो चालू हो जाएगा। अब बात करते हैं कि इसमें बैंक अकाउंट को कैसे लिंक करना है और वो भी आप aadhar card से। तो यहाँ से हम इसे अलाउ करेंगे और अभी यहाँ से आ जाएंगे बैक। तो अभी हमारा इसके अंदर कोई भी बैंक अकाउंट लिंक नहीं है तो यहाँ से स्किप करते हैं।
इस तरीके से आपको दिखाई देगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड करना है। बैंक अकाउंट ऐड करना का दो तरीके होते हैं, एक होता है एटीएम कार्ड से और एक होता है aadhar card से। तो हम यहाँ पर aadhar card के बारे में बताएंगे, लेकिन एक बात को आपको याद रखना है कि आपका आधार से आपका UPI pin तब ही बनेगा जब आपके SBI Bank account में और आपके आधार में जो मोबाइल नंबर लगा है वो सेम होना चाहिए। यानी कि जैसे कि आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको दिखाई देगा ऐड बैंक अकाउंट और आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको अपना SBI Bank चूज़ कर लेना है। जैसे आप इसे चूज़ करेंगे, अब यहाँ पर आपको एक नंबर दिख रहा होगा, यही नंबर आपके aadhar card में लिंक होना चाहिए और यही नंबर आपके बैंक अकाउंट में। तो आपका यहाँ पर aadhar card से UPI pin बन जाएगा। अगर आपका बैंक में अलग नंबर लिंक है और आपके आधार में अलग नंबर लगा हुआ है तो फिर आपका नहीं बनेगा, वहाँ पर आपको अपना एटीएम कार्ड यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मिलेगा सेट UPI pin, फिर आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे। अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद प्रोसीड। आपके सामने एटीएम कार्ड के डिटेल्स पूछी जाएगी, जैसे कि एटीएम कार्ड के आखिरी के छः अंक यहाँ पर डालने होंगे। आपके एटीएम कार्ड का एक्सपायरी मंथ और एक्सपायरी ईयर क्या है वो आप यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद प्रोसीड। उसके बाद ओटीपी आएगा वो यहाँ पर डालेंगे और अपना UPI pin set कर लेंगे। अगर आपके पास aadhar card है तो फिर आपको aadhar card चूज़ करना है, उसके बाद प्रोसीड। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको अपने aadhar card के सबसे पहले के छः अंक आपको इस तरीके से इंटर करना है और उसके बाद प्रोसीड बटन पर क्लिक करना है। तो हमारे aadhar card की तरफ से एक ओटीपी आ गया है, वो यहाँ पर हम इंटर करेंगे। ओटीपी आया हुआ है 120 और 236। हमारा यहाँ पर ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपके बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा, वो भी आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। तो हमारा बैंक की तरफ से ओटीपी आया हुआ है जीरो छिहत्तर और जीरो छियानवे, तो इसे कट करेंगे, यहाँ से हम राइट करेंगे। यहाँ पर बैंक का ओटीपी डालेंगे जीरो, उसके बाद छिहत्तर और जीरो और छियानवे। तो हमारा यहाँ पर बैंक का ओटीपी वेरीफाई हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट करना है, यानी कि राइट। अब आपके सामने आ जाएगा set six digit UPI pin. तो यहाँ पर आपको अपने छः अंकों का एक UPI pin बना लेना है। UPI pin आप स्ट्रांग बनाएंगे ताकि किसी को पता न चले। उसके बाद राइट करेंगे। जो आपने अभी अपना UPI pin बनाया था फिर से आप वही कंफर्म कर देंगे। उसके बाद राइट। स्ट्रांग इसलिए बनाना है, मैं आपको बता दूं, ताकि आप जब भी कहीं पर पैसे का लेन देन करेंगे तो आपको यही UPI pin आपको डालना होगा। और जब आप मोबाइल रिचार्ज करेंगे या पैसे ट्रांसफ़र करेंगे या बैलेंस को चेक करेंगे तब भी आपको यही UPI pin इंटर करना होता है और यह किसी को बताना नहीं होता है। तो हम इसे कर देते हैं कैंसिल और एक स्ट्रॉन्ग अपना UPI pin बना लेते हैं।
जैसे आपका UPI pin बन जाएगा उसके बाद डन कर देना है। जैसे आप डन करेंगे आपका बैंक अकाउंट यहाँ पर लिंक हो जाएगा। उसके बाद बैक, जैसे आप बैक आ जाएंगे आपके सामने ये वाला जो आपको दिख रहा है ऐड बैक बैंक अकाउंट, ये आपका हट जाएगा, नहीं तो यहाँ से इसे आप हटा दीजिएगा। उसके बाद बैलेंस को चेक करना है तो यहाँ पर आ जाएगा चेक बैंक बैलेंस और आप इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर आपका बैंक दिखाई देगा, आपको अपने बैंक पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने जो अभी अब अपना UPI pin set किया था वो अपना UPI pin डालेंगे और उसके बाद अपना यहाँ से करेंगे राइट। तो यहाँ पर आपका जो बैंक बैलेंस होगा वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप अपने SBI Bank को aadhar card से लिंक कर सकते हैं PhonePe एप्लीकेशन में, या फिर आप कह सकते हैं कि PhonePe एप्लीकेशन आप चालू कर सकते हैं बिना एटीएम कार्ड से। अब आप पैसे कहीं पर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके मोबाइल नंबर पर पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके उसके बैंक में और यूपीआई में भेज सकते हैं। यहाँ से बैलेंस चेक होता है। उसके बाद क्यूआर कोड में भेजना है तो यहाँ पर क्यूआर कोड का ऑप्शन मिलेगा तो आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप एक क्यूआर कोड पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में आपका कैमरा ओपन हो जाएगा, उसका क्यूआर कोड स्कैन कर लेंगे। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर एक क्यूआर कोड स्कैन कर लेते हैं, सामने हमारे रखा हुआ है, और उसके बाद यहाँ पर दिखाई देगा स्कैन हो गया है। अब आप यहाँ पर अपना अमाउंट डालेंगे, जो भी आप अमाउंट डालना चाहते हैं। उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका बैंक आ जाएगा, बैंक को चूज करेंगे। उसके बाद पे, जैसे आप पे, पे पर क्लिक करेंगे अपना UPI pin डालेंगे। जैसे आप अपना UPI pin यहाँ पर इंटर करेंगे उसके बाद राइट, जैसे आप राइट करेंगे आपका जो पेमेंट होगा वो सक्सेसफुल हो जाएगा। इसी प्रकार से जब आप किसी के नंबर पर पैसे भेजेंगे वहां पर भी आपको अमाउंट डाल के अपना UPI pin डालना होगा। जब आप मोबाइल रिचार्ज करेंगे, बिजली का बिल जमा करेंगे, वहां पर भी आपको अपना पैसे डालकर अपना UPI pin इंटर करना होता है। तो इसलिए मैंने बताया था कि आपको UPI pin अपना स्ट्रांग बनाना है ताकि किसी को पता न चले। तो इस तरीके से आप PhonePe एप्लीकेशन को चालू कर सकते हैं अपने aadhar card से अपने SBI Bank में। अगर आपको अपना UPI आईडी और क्यूआर कोड निकालना है तो यहाँ पर मिलेगा UPI आईडी, आप यहाँ से देख सकते हैं ये है आपका UPI आईडी। तो आपको अपने UPI आईडी पर क्लिक करना है। यहाँ से आपका क्यूआर कोड आ जाएगा, यहाँ से आपका यूपीआई आ जाएगा, यहाँ से आप इसे कॉपी कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड और यहाँ से शेयर कर सकते हैं। तो, तो इस तरह आप PhonePe एप्लीकेशन को पूरी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको और भी कुछ सीखना है या जानना है PhonePe एप्लीकेशन से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और मैंने PhonePe एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो यहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो अप टू पचास रुपये का कैशबैक भी आपको मिल जाएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।